नमस्कार दोस्तों। दोस्तों काफी सारे क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं कि सर हर वीडियो में आप ये कहते हैं कि NGO की वर्किंग के लिए 12A और 80G बिल्कुल कंपलसरी Registration है या 1023C बिल्कुल कंपलसरी Registration है। लो में नहीं लिखा ये कंपलसरी है, ये है तो ऑप्शनल, लेकिन मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पे ये बताता हूँ कि अगर आपके पास ये Registration नहीं है तो अपनी NGO को क्लोज कर देना। ये मैं शुरू से आपको बताता हूँ। बहुत सारे रीजन है इस चीज़ के, एक रीजन नहीं है कि मैं इतना स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट क्यों दे देता हूँ। कितने सारे क्लाइंट आते हैं, सर मुझे 1280G का Registration करना है। मैंने कहा भाई पहले ये बताओ आपको पता है 12A का क्या मतलब है, 12A Registration का क्या बेनिफिट है, आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले एडवाइस दोस्तों, आपको ये जरूर पता रहना चाहिए कि 12A क्या होता है और इसके क्या बेनिफिट हैं और ये आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ये आपके पास होना चाहिए जरूर। 80G क्या है, 80G के क्या बेनिफिट है और क्या ये आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ये बिल्कुल क्लियर आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो के थ्रू मैं आपको ये बताऊंगा कि एग्जैक्ट 12A होता क्या है, 12A का Registration होता क्या है और इसका क्या कंसिक्वेंसेज है, क्या बेनिफिट है आप अगर इसे लेते हैं। दोस्तों 12A का जो Registration है वो इनकम टैक्स अथॉरिटी का Registration है। आपकी जो NGO बनती है वो इनकम टैक्स अथॉरिटी नहीं बनाती, आपकी NGO या तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर अगर आपकी सेक्शन 8 कंपनी है और या आपकी सोसाइटी या ट्रस्ट जो स्टेट गवर्नमेंट के अपनी अथॉरिटी होती है वहां से आपकी ये रजिस्टर्ड होती है। इसके Registration के बाद 12A और 80G की कहानी क्रिएट होती है, जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से आपका Registration होता है और ये सेंट्रल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है। अगर आपके पास 12A Registration है तो क्या होगा, अगर 12A Registration नहीं है तो क्या होगा, इन दोनों को अगर मैं बताऊंगा तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि 12A Registration का ये मतलब है। दोस्तों 12A Registration अगर आपके पास नहीं है तो मैं एग्जांपल देके आपको बता रहा हूं कि सपोज करो आपको एक साल में 10 लाख रुपए का donation मिला और donation एक वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन है और आपने वो donation खर्च भी कर दिया है ना, और आपके पास 12A Registration नहीं है, तो शायद 12A का Registration ना होने की वजह से आपके उस donation पे 33% टैक्स लग जाएगा। मैं अप्रोक्स बता रहा हूं सब कैलकुलेशन करके कि अप्रोक्स इतना टैक्स आपको देना पड़ेगा, चाहे आपने वो खर्च भी कर दिया हो। लेकिन अगर आपके पास 12A है और आपने वो donation रिसीव करा और आपने वो एक्सपेंडिचर करे तो आप पे टैक्स की लायबिलिटी नहीं आएगी, क्योंकि आपका 12A का एग्जम्पशन सर्टिफिकेट है, तो जितने एक्सपेंडिचर आपने करे हैं वो आपके एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। तो 12A का कितना वाइड बेनिफिट है आप सोच के देखो। गवर्नमेंट का अगर 12A अप्रूव करती है तो 3 लाख जो टैक्स मिल सकता था वो गवर्नमेंट को नहीं मिलेगा और वो अमाउंट सोशल एक्टिविटी में खर्च हो जाएगा। तो 12A का बेनिफिट किसके लिए होता है? सोसाइटी और NGO के लिए होता है, इससे पब्लिक का कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। तो यही मीनिंग होता है दोस्तों 12A का। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली 80G का क्या मीनिंग है और क्या आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। अगर 12A से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे आप उसे कॉल कर सकते हैं, मैसेज डाल सकते हैं। आपको हेल्प करने के लिए मेरी टीम आपको कोऑर्डिनेट करेगी। Thank you so much, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।